तोड़ेय विडिसकों न्यू नू टॉपिक दैट इस मायटोसिस सेल डिविजन तो को मायटोसिस सेल डिविजन क्या होती है एक ऐसी सेल डिविजन होती है जिसमें एक सेल से दो सेल फॉर्म होंगी and same number chromosome आएंगे इससे हम कहते हैं जिसके इंदे same number chromosome आएंगे that is known as mitosis क्या बोलते हैं mitosis कहा जाता है क्या होगा इसमें इसकी characteristic क्या होते हैं firstly हम इसकी characteristic देख लेते हैं characteristics characteristics इसकी characteristic में क्या होगा firstly two daughter cell formed two daughter cell या two sister cell formed यहां पर दो daughter cell बनेंगी या two sister cell बनेंगी यहां पर और यहां पर same number chromosome होंगे same number chromosome अगर अगर डिपलोड है तो डिपलोड मिलेगा अगर है पलोड है तो है पलोड मिलेगा right same number chromosome आपको देखने को मिलेगे और इसके इसके इंदर क्या होता है इसके इंदर आप देखोगे कि इसमें जो cells होती है यह जर्नली जो somatic cells होती है जो gamete cell के अलावा other cells मिलेगी यह जो gamete cells होती है इनके अलावा जो other cells मिलेगे उन में रिखने को मिलती है इन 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 the first phases, Mitosis is the first phase, that is prophage, second is the metaphage, 3rd is the anaphage and 4th is the telophage तो यहापे जर्नली कितने फेज होंगे? यहापे जर्नली 4 फेज होंगे prophage, metaphage, anaphage, telophage तो यहापे 4 फेज होंगे 1st phase start करते हैं 1st phase is the prophage prophage start करेंगे Diagrams रहेंगे prophage दिखो जो prophage होता है prophage की हम दो step बना सकते हैं तीन भी बना सकते हैं दैसे early prophage and late prophage अगर आख 3 बनाओगे तो early prophage, mid prophage and late prophage तो इसके टू डाइगरम तो शो करूँ इसमें यह chromatin होगा यह chromatin जो है यह condense होना शुरू हो जाएगा यह थ्रेड लाइक नहीं रहेगा यह अब फोल्ड होके एक chromatin बनाना स्टार्ट जाएगा और यहां पर आपको ester ray मिलेंगी इस तरह से यह इस तरह की form मिलेंगी इन्हें कहते हम ester जो एक centrally का पार्ट होती है राइट प्लांट में centrosomes होती है micro table की form बोल सकते हो यह यहां पर अपीर होती है यह होता उर्प कंध में इंडा अर्ली प्रोफेज इसकी बद स्यक्निव यह आएगा प्ली यह जितने भी डायग्रम बनेंगे आप सभी डायग्रम को को एक सीरेज में बनाऊ गए इसके बार कौन साता है इसके बारले प्रोफेस लेट फ्रोफेस में क्या हुआ यी ओडोफीर मेंब्रन होती है हुए ऍकनिलिल मेंब्रन डिसशाप याज़ा इस तरै कि यह असप्रें ऑन कौना पना पना आप इस जो chromosomes होते हैं जो chromatid होता है वो condense होके chromatid मना start कर देगा इस तरह से like this, like this, इस तरह से इस तरह का form मना start हो जाएगा इस तरह से formed करना start कर देगा ये right तो ये इस तरह से यहां पर formed होगा तो ये तो structure आप देख रहे होगे, ये chromosomes हैं, यहां पर क्या बन रहे हैं, chromosomes बन रहे हैं, chromosome right, तो ये late prophase में होता है, अब prophase के बारे हम लिखते हैं, अब इस भी क्या हुआ, नुक्री मेंब्रन एपसेंट होना start होगी, chromatin जो है, condensed होगी, chromosome बना लिया, अब हम लिखते हैं, प्रोफेज के बारे में, combine लिखेंगे, प्रोफेज के बारे में, क्या होता है, chromosome, sorry, chromatin, become condensed, condensed होगा, condensed की स्पर्म होगा, chromosome होगा, ester ray, microtubule की जो ester ray होती हो, यहाँ पर मूँ करेंगी, microtubule, यह protein होती ही, tubulin protein की, आपको पता ही है, ester ray, microtubule दोनों के इंदर मिलती है, in centrosum as well as in the centrally, microtubule, ester ray, ray appear, यह appear होँगी, right, and the third होगा, nuclear membrane start disappear, nuclear membrane यहाँ पर गायब होना start होगी, nuclear membrane start disappear, nuclear membrane क्या हो जाएगी, हाँ से गायब होना start हो जाएगी, जैसे आप देख सकते हैं इसके इंदर, right, अब इसके पाद नेक्स डाइग्रम बनाएंगे, that is metaphage, metaphage के भी दो पार्ट बनाएंगे, that is early metaphage and late metaphage, early metaphage, early metaphage में हम उस डाइग्राम से connect करेंगे, जो last हमने बनाए था, late pro phase का, उस डाइग्राम हमने क्या बनाए था, उस डाइग्राम हमने membrane को disappear दिखा था, यहां मेंब्रेन जोती completely disappear हो चुकी है, membrane complete disappear होगी आपर, और जो chromatin fiber हैं, वो दूसरे section में आपर मुग कर रहे हैं, आप देख रहे हो, like this, इस इस्ते जरली मुग कर रहे हैं, यह एस्टर है, यह लगवा दूसरे corner में पहुंच चुके हैं, यहां पर chromatin's, यहां पर present है यह, आप देख सकते हो, this is the, sorry, chromosome present है, हमने starting four chromosome लिए थे, तो four chromosome ही यहां पर लेंगे, chromosome के number reduce नहीं करेंगे, अगर में starting four लिए, तो यहां पर four ही लिएके चलेंगे, four pair मैंने यहां पर लिए, यह किसे में हुआ, यह early metaphase में हुआ, अब इसके बाद आई late metaphase, late metaphase में क्या होगा, यह दोनों corner पहुंच चुके हो गई, यानि जो estory है, वो दोनों end पर move कर चुकी है, like this, यह इसका spindle ray है, इन्हें बोलते spindle ray, अब यहां पर क्या है, यह chrome-sum जो है, इन्हें पर attach हो चुके है, लेकिन यह एक symmetry में नहीं मिलेंगे, symmetry का मतलब होता है, सारे एक line में नहीं मिलेंगे आपको, यह आलग लग line में मिलेंगे आपको, जैसे मैंने यहां पर बनाए हैं, इस तरह से like this, इस तरह से present होंगे, note in, एक single line में एक pattern में नहीं मिलेंगे, एक line में मिलेंगे, unsymmetrically range होंगे, कैसे होंगे, unsymmetrically range आपको देखाई देंगे इसके इंदर, तो यह होता है late metaphase में, right, अब इस metaphase के बारे में लिखेंगे, metaphase में क्या होता है, metaphase में आपको देखने को बिलेगा, spindle ray, spindle ray, यह ester ray, और आपोजिट पॉल, आपोजिट पॉल पर मूँ कर चुकी है, spindle ray या फिर आप बोल सकते हो, ester ray, आपोजिट पॉल पर मूँ कर चुकी है, chromosomes हो हैं, chromosomes आप देख सकते हैं, इसके उपर arrange हो चुके हैं, chromosomes arranged unsymmetrically on ester ray, इन ester ray के पर unsymmetrically range है, एक pattern में नहीं है, तो यह आपको देखने को बिल्या किसमें, metafage में, इसके बाद diagram बनाएंगे, अन फेज में, late metafage के बाद, anaphage की दो पार्ट बनाएंगे, एक आएगा early anaphage, अब इस diagram से change करेंगे, इस diagram में, क्या मिलेगा आपको, cell थोड़ी elongated हो जाएगी, cell थोड़ी लंबी हो जाएगी, like egg की shape में हो जाएगी cell, यह थोड़ी लंबी खी चुक्के होगी यहापे, cell जो है वो elongated मिलेगी, इस तरह से लंबाई में, और जो chromosomes है, यह ester है दोड़ों तरफ मिलेंगा आपको, cell थोड़ी elongated हो चुकी है, यह बंध है, like this, इसके बीच में आपको यह, यह आपको दिखाई दे रही है, right, chromosome जितने भी हैं, सारे एक pattern मा जाएगे, यहाँ पर जो chromosome जितने भी होते हैं, क्या हो जाएगे, सभी सभी chromosome में एक pattern में रेंज जाएगे, एक pattern का मतलब है, सारे सारे एक symmetry मा जाएगे, like this, right, सभी सभी chromosome क्या होगे, एक pattern में रेंज जाएगे, एक symmetry में रेंज जाएगे बिल्कुल, एक pattern में रेंज होँगे इसमें, early anaphage में, ओ तो next होगी, early anaphage के बाद तो next आएगी, that is late anaphage, late anaphage में क्या होता है, late anaphage में एक जो chromosome है, ये chromosome split होना स्टार्ट जाएगे, अब देखें, chromosome कुछ इस तरह split होगे, cell इसी तरह से elongated बनेगी, cell थोड़ी लंबी बनेगी इसमें भी, इसमें तरह से elongated थी, ऐसे इसमें elongated बनेगी, like egg type में, oval shape में, ये pole region है, यहाँ पर ये spindle है, यहाँ पर क्या होगा, ये तो chromosome में एक symmetry में थे, वो chromosome में split होना स्टार्ट जाएगे, कुछ इस तरह स्प्लिट होंगे देखिए, like this, like this, देखिए इसमें ऐसे क्या हुआ, अब पहले इसका diagram समझेगे, इसका diagram देखिए गए, एक बार ये chromosome का diagram आपको दिखा रहा हूँ, आपको इस तरह से था, ये दो chromosome थे आपस में attach, ये दो chromosome यहाँ से centromere के थूरू जोड़े होए थे, यहाँ पर क्या हुआ, ये दो point था, ये एक point से इससे जोड़ा हुआ था, और जोड़ा हुआ 1and दोड़ा हुआ था, ये अ mermaid जोड़ा हुआ था ये एक एड़ी मुचा जोड़ा हुआ था, इस तरह से लिए यहाँ पर क क्या होता है, तो आपको यह रोडहा जोट हुआ गि यह सिंगल हो जाहेंगे इस तरह से लाइक इस इस तरह से तो टूटने पात क्या हुआ एक निची तरफ चल जाएक एक उपर तरफ चला जाएक और जिसके बैसे क्या करते हैं दोनों opposite pole पर move करना start करें तो यह होती है late anaphage क्या होगी? late anaphage में होता है लिखेंगे late anaphage के बारे में क्रॉबसों संट्रमेर क्रॉबसों संट्रमेर split the chromosomes यह chromosomes को क्या कर देगा? chromosomes center मेरे split the chromosomes यह chromosomes का तो center मेरे होता chromosomes को तोड़ देगा both chromosomes chromosome मू अपोजिट पोल अपोजिट पोल में मू करना start कर देंगे अपोजिट पोल का मतलब होता है अपोजिट पोल की तरह मू करना start कर देंगे तो यह आपको मिलेगा anaphage के दर fourth phase इसमें जो आती है that is telophage telophage के हम three parts दिखा सकते हैं that's a early telophage इसके बाद next आएगी इसके बाद जो आती है यहां पर diagrams इस diagram में क्या आएगा so cell है थोड़ी बीच से basic कारो बन जाएगी divide होने के लिए यानि इस तरह से यह अंदरी तरह पे एक plate बनना start जाएगी अगर plant cell wall ले रहें तो इसके अंदर cell wall plate बन जाएगी नहीं दरनली जोती है अंदर प्लाजम में में जोती है वह अंदर तरह फोर्ड हो जाती है तो उतने के लिए cytokinesis करने के लिए अब यहां पर आप देखूवे जो यह पोल की तरफ उपर तरफ मोह कर चुके हैं लाइक डिस है यहां पर क्रॉमसम आपको देखने को मिलेंगी अपोजित पोल की तरफ मोह कर चुके हैं लाइक दिस मिल्दोशित पोल की तरफ नए हां पर यह पाइट नुपलियृ मेंब्र extensive this appear हो अ दुबाद से रिय अपीर होना सम्हें दो है दुबारा से रिय अपिर होना सा जाएगी चैसे न्टर को यह होता हा है अर्दी टिल अफेस में नमबर सेकंड आती है इसके बाद दरसर मिड़ी टेलोफेज मिड़ी टेलोफेज में क्या होगा यह नुकली में में कम्पलेट बन चुकी यह करो थोड़ी अंदर तब और ज़्याद आज चुकी होगी आप देख सो तो इस डाइगराम में विया यह थोड़ी अंदर तरह ज्याद बोगव वर्चुकी है नुकली में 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 कम्पलेट बन चुकी होगी यहां पर नुकले में में जो अप्पलेट बन चुकी होगी क्रॉम सो मिसके बिलकुल इंहां पर आज चुके हैं के दब 1 2 3 4 केद ब 1 2 3 4 राइट यह अस्टेस्ट यह और यह तो। इह नहीं यह पर अऔर डिखारत यह नहीं दिन्ह यह तो एपिंगरे लृग को सबीड़ती है cabeça की शुछा फोग को दो का शुका है आप देहरा है आप देखेंगा के किरेस क क्कासि आलग नेच लुटीлем यह पर दिखाने के लिए लेट टेलोफेज लेट टेलोफेज में क्या होगा यह से टूट जाएगी यानि इस तरह से देलोफेह लिए पिए देलागें और शर्यमिलिए ल्यमिलिए लुटल से लानि दूटे ताहिए लिए यहां पर साल आगा टोुट जाली इसचाल आटी को स्वर इस पॉर्प्रम इद राइट तो यह क्या है यह एस्टर है यह आपे अब भी दिखाई देरी यह कुछ ताम के बाद यहां से देश्पीर हो जाएगी यह तो है इस त्टू डॉटर साल यह क्या है तू डॉटर साल डॉटर साल इनके नंदा से नंबर क्रॉमसम बन जाएंगे अप तो यह लेट टुलोफेज होती है तो यह लेट टुलोफेज के पार में लिखेंगे नुकले मेंब्रेंड अपियर अगें री अपियर री अपियर दो बारा से अपियर होगी क्रॉमसम थो है वो अपोजिट पोल पे है क्रॉमसम प्रॉमसम एड़ अपोजिट पॉल अपोजिट पोल पे है और चो शाइट ब्लाजम मों डिवाइड होना स्टाट जेगा cell start divide sorry cell ultimately divide ultimately divide and form और क्या बनाएंगी and form ultimately divide जाती है और क्या form बनाएंगी and form 4 and form 2 daughter cell 2 daughter cell और यहाँ पर क्या बनाएंगी 2 daughter cell यहाँ पर divide form बनेंगी 2 daughter cell यहाँ बनेंगी तो अब देख सकते हो यह cell ultimately divide होगी और यहाँ पर कितने cell बनाएंगी 2 daughter cell यहाँ पर form रह चुती है right अब इसके बाद यह last phase थी इसके बाद जर्नली आते हैं इंटरफेज एक स्टेज और आप यहाँ पर तो वापिस क्या बन जाएगा है पेर बन जाएगा है इस तरह से इंटरफेज में स्टार्टिंग में मैंने 4 पेर लिये थे तो यहाँ पर पेर वापिस बन चुके है right तो यह किसमें होता है यह इंटरफेज में होता है right so that is about the mitosis right mitosis of the complete